जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel general education zone पे। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं BSF head constable ministerial और ASI steno exam से रिलेटेड Numerical Aptitude का क्वेश्चन सेट। इसमें टोटल पंद्रह क्वेश्चन है जो आप देख रहे हैं कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। पंद्रह क्वेश्चन मेरा रखने का मुख्य मुद्दा इसलिए यही है, मुख्य रीजन यही है कि अगर मैं बीस क्वेश्चन टोटल लेकर आऊँगा तो तकरीबन वीडियो बहुत लंबा चौड़ा हो गया, लंबा चौड़ा हो जाएगा, तीस से चालीस मिनट का वीडियो हो जाता है, जिसमें आपको भी देखने में काफ़ी परेशानी होती है। इसलिए मैं चाहता हूं कि पंद्रह क्वेश्चन हो और पंद्रह से बीस मिनट में कहानी खत्म हो जाए और आप पूरे तरीके से समझ भी लें एक एक करके। इसलिए मेरा मकसद है कि पंद्रह क्वेश्चन का ही आपको जो है सेट कराया जाए, लेकिन एग्जाम में जो है टोटल बीस क्वेश्चन का सेट पूछा जाता है जो चालीस नंबर का होगा। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज है जो लगभग इस प्रकार के पैटर्न जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं और इस प्रकार के क्वेश्चन को आप रेगुलर रिवाइज करते रहें। एग्जाम में आपको सफिशियंट टाइम दिया जाएगा, इसलिए आप रेगुलर रिवाइज कीजिएगा, रेगुलर प्रैक्टिस कीजिएगा तो बेहतर प्रदर्शन कर पाइएगा, क्योंकि एक Numerical Aptitude एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप मेरिट में बीट कर सकते हैं अगर इसको अच्छा परफॉर्म करेंगे तो। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं ताकि सबसे पहले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। हाँ, लास्ट में एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे यहाँ पे आप देख रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बता दूं, ये त्रिभुज एक्स वाई जेड में शीर्ष वाई पर समकोण है, एट एक्स बराबर थ्री बटे फोर। आप एक ट्रायंगल इस प्रकार से बनाएं, इस प्रकार से ट्रायंगल बनाएं। ये हो गया त्रिभुज एक्स, ये हो गया वाई और ये हो गया जेड। कह रहा है कि वाई पे समकोण है, तो यहाँ पे हम वाई पे समकोण बना दिए। कॉट एक्स बराबर थ्री बटे फोर, कॉट एक्स मतलब ये कौन मान रहा है, इस कोण के लिए ये हो जाएगा लंब, ये हो जाएगा आधार, और इस कोण के लिए ये होगा लंब और ये होगा आधार। तो कॉट थीटा बराबर टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार। तो टेन का उल्टा कॉट होता है, तो कॉट थीटा बराबर क्या हो जाएगा, आधार आधार बटे लंब हो जाएगा। तो मतलब हो जाएगा आधार बटे लंब हो जाएगा, ठीक है। आधार बटे लंब इजकल टू थ्री बटे फोर हो जाएगा। आधार इसके लिए क्या होगा, आधार होगा एक्स वाई, तो एक्स वाई निकल गया, एक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा थ्री, और वाई जेड बराबर क्या, ये एक्स वाई बराबर हो जाएगा थ्री, और आधार बटे लंब हो गया कितना वाई जेड, ये हो जाएगा वाई जेड, ये हो जाएगा वाई जेड। तो आप जो है एक्स वाई निकाल लेंगे, एक्स वाई का मान कितना हो जाएगा, ये कर्ण हो जाएगा, कर्ण बराबर होता है रूट अंडर लंब के स्क्वायर और आधार का स्क्वायर, तो इसका मान हो जाएगा आपको फाइव। तो यहाँ कर्ण का मान निकल गया, एक्स वाई का मान आपको थ्री हो गया और वाई जेड का मान कितना हो गया, वाई जेड का मान फोर हो गया। तो आप इसको टेन थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा वो बताइए। यहाँ बोल रहा है टेन जेड का मान निकालने के लिए, तो टेन जेड का टेन जेड का मान निकालिएगा, टेन थीटा बराबर होता है लंब बट्टे आधार, मतलब थ्री बट्टे फोर, तो थ्री बट्टे फोर इसका आंसर आ जाएगा।
थ्री बटे फोर। अब बोलिएगा सर थ्री बटे फोर कॉट एक्स और, और टेन, यहाँ कॉट एक्स का है, यहाँ टेन जेड का मान निकालने के लिए बोल रहा है, ठीक है, थ्री बटे फोर इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट त्रिभुज ए बी सी में कोण बी का माप नब्बे डिग्री है, सेम वही है टेन ए बराबर, लेकिन इसमें आपको बहुत सतर्कता रखनी थी इस एग्जाम को, इस क्वेश्चन को आप गलती कर दीजिएगा। देखिए त्रिभुज A B C, A B C आप मान लेते हैं, ए बी सी में कोण बी का मान नब्बे डिग्री है, जो ही बोलता है आप बनाते चलिए उसी डायरेक्शन से, कोण बी का मान नब्बे डिग्री हो गया। टेन ए बराबर बारह बटे पाँच तथा ए बी बराबर एक सेमी। देखिए टेन ए मतलब टेन ए ये हो गया, टेन थीटा बराबर बारह बटे पाँच, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, तो लंब इसके लिए ये हो जाएगा, आधार ये हो जाएगा, लेकिन आपको ए बी बराबर एक सेमी दिया हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए टेन थीटा बराबर क्या है, टेन ए बराबर हो जाएगा, टेन ए बराबर हो जाएगा लंब बट्टे आधार, मतलब लंब हो जाएगा टेन ए के लिए बी सी, बी सी और बट्टे आधार हो जाएगा ए बी, ठीक है। हमको क्या निकालना है, बी सी निकालना भी है, तो टेन ए का मान बारह बटे पाँच दिया हुआ है, बारह बटे पाँच और इजकल टू हो जाएगा बी सी का मान कितना है, बी सी का मान नहीं है तो बी सी का मान निकालना है हमें, बी सी और बट्टे ए बी का मान कितना है, एक सेमी, तो बी सी इजकल टू कितना हो जाएगा, इस दोनों का आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो बी सी इजकल टू हो जाएगा बारह बटे पाँच इजकल टू कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फोर इसका आंसर हो जाएगा, टू पॉइंट फोर इसका ये आंसर हो जाएगा। इसका मीनिंग माइनस मत समझिएगा, ये डॉट ऐसे डेट दिया, डॉट दिया हुआ है, ठीक है, टू पॉइंट फोर आंसर हो जाएगा। अगर इसी में तत्कालिक रूप से करते हैं तो टेन थीटा और बारह बटे पाँच सीधा ये ऑप्शन ढूंढते भाई कहाँ है, ये तो बारह और ये पाँच आ रहा है इसमें, तो, तो आप गलत मार के आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नाविक के एक नाविक धारा के विरुद्ध ग्यारह किलोमीटर जाता है और धारा की दिशा में सत्ताईस किलोमीटर है, उसे प्रत्येक दिशा में चार घंटे लगते हैं, धारा का वेग ज्ञात कीजिए। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करनी है, नाविक धारा के विरुद्ध ग्यारह किलोमीटर, तो धारा के विरुद्ध मान लीजिए नाविक का जो है ना, नाविक का चाल एक्स है और धारा की चाल जो है वाई है, तो जब धारा के दिशा में चलेगा, तो जब धारा की दिशा में ऑन द वे ऑफ धारा की दिशा हो जाएगा, धारा धारा की दिशा में जब चलेगा तो ये हो जाएगा नाविक की चाल हो जाएगा एक्स प्लस वाई, और जब धारा की विपरीत दिशा में चलेगा, धारा के विपरीत दिशा में चलेगा तो नाविक का चाल हो जाएगा एक्स माइनस वाई किलोमीटर पर घंटा। आपको पता है कि यहाँ चाल निकाल सकते हैं, यहाँ किलोमीटर धारा की दिशा में चाल जो है कैसे निकलेगा, नाविक धारा के विरुद्ध ग्यारह किलोमीटर जाता है और समय सेम लगता है तो चाल बराबर हो जाएगा दूरी बटे समय, तो दूरी बटे समय धारा के विरुद्ध बराबर बराबर हो जाएगा दूरी बटे समय मतलब ग्यारह बटे चार, और धारा की दिशा में जाता है सत्ताईस किलोमीटर तो हो जाएगा चाल हो जाएगा सत्ताईस बटे फोर। तो अभी ये समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकेंड को आप हल कीजिएगा तो आपको नाविक में धारा की दिशा कितना आ जाएगा, दो किलोमीटर पर घंटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ए और बी काम करने की दर, ए और बी के काम करने की दर दो अनुपात तीन के अनुपात में है, उनके द्वारा काम कर को पूरा कर पूरा करने के लिए दिए गए अनु दिनों का अनुपात क्या होगा। अगर ऐसे काम हो, काम करने की दर दो अनुपात तीन हो तो बोल रहा है कितना दिन में काम पूरा करेगा, तो जस्ट इसका ट्रिक है, जस्ट अपोजिट कर दीजिए, थ्री अनुपात दो दिन में ये पूरा करेगा। अब बोलेगा ये सर कैसे हो गया, तो आप देख लीजिए काम करने की दर थ्री दो अनुपात तीन है, ठीक है। तो मान लीजिए वो काम जो है तो उनके द्वारा ये, ये जब काम करने की दर दो अनुपात तीन है तो पूरा करने का दर, काम करने की दर, मैथ कहता है कि काम करने की दर पूरा करने की दर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। मतलब पूरा करने का दर जो है काम करने की दर का व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगा। तो पूरा करने का दर हो जाएगा कितना, ए के पूरा करने का दर हो जाएगा व्युत्क्रमानुपाती है तो ए बटे टू एक्स कर लीजिए, अनुपात अगर एक्स मानते हैं तो, और बी हो जाएगा एक बटे थ्री एक्स। अब दोनों का ए अनुपात बी निकाल लीजिए तो थ्री अनुपात दो आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन ट्रिक से भी बना सकते हैं और इससे भी बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देख रहे हैं एक गाड़ी का मूल्य पंद्रह प्रतिशत की वार्षिक दर से कम होता है, यदि उसके वर्तमान मूल्य में तैतालीस हजार आप देख सकते हैं चार लाख तैंतीस हजार पाँच सौ रुपये है, तो दो वर्ष पूर्व गाड़ी का मूल्य क्या था। ये बोल रहा है कि एक गाड़ी का मूल्य में पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से कमी होता है। क्या होता है यहाँ पे, पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से यहाँ पे कमी होता है। तो देखिए आपको चक्रवृद्धि ब्याज पता है, चक्रवृद्धि ब्याज ए बराबर होता है P into one one plus R by hundred पर पावर एन होता है, चक्रवृद्धि ब्याज मिश्रधन बराबर। तो यहाँ बोल रहा है कि घट रहा है भाई, पंद्रह प्रतिशत दर से घट रहा है, तो आर का मान निगेटिव है, तो निगेटिव आप डाल दीजिए, निकाल लीजिए। और यहाँ पे ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा दो वर्ष पूर्व गाड़ी का मूल्य, क्या हो जाएगा, दो वर्ष पूर्व गाड़ी का मूल्य, मान लीजिए दो वर्ष पूर्व गाड़ी का मूल्य एक्स है, तो ये हो जाएगा दो वर्ष पूर्व गाड़ी का मूल्य इजकल टू पी हो जाएगा कितना, वर्तमान मूल्य कितना है तैतालीस हजार तीन सौ, ये पी नहीं होगा, आप, आपको एक बार बता दूं ये पी नहीं होगा, ए क्या हो जाएगा, ए ये होगा तैतालीस चार लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा ए, मिश्रधन दिया हुआ है चार लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। और पी जो है, जो गाड़ी का मूल्य जो है पूर्व मूल्य एक्स मानना पड़ेगा आपको, तो इसके बदले एक्स रखना है और वन प्लस are का मान हो गया पंद्रह, आर माइनस में है तो माइनस में यहाँ पे कीजिएगा पंद्रह बट्टे एक्स और दो वर्ष कह रहा है दो वर्ष, तो इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आराम से आपको आंसर आ जाएगा ये अपना छः लाख रुपया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि वर्तमान मूल्य जो बोल रहा है ये मिश्रधन हो गया और दो वर्ष पहले वाला आपको मूल्य एक्स मानना है तो वो मूलधन होगा, आ, मूल, अब मूल्यन हो रहा है तो रेट हो गया निगेटिव, तो यहाँ पे निगेटिव मान डाल देंगे और आंसर हल कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, कह रहा है फुलेरा शहर की आबादी छियानवे हज़ार है, आबादी की घटती दर प्रतिवर्ष आठ सौ है और सांभर शहर की आबादी अड़सठ हज़ार है, आबादी की बढ़ती दर जो है बारह सौ है, दोनों शहर की आबादी कितने वर्ष में बराबर हो जाएगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आप कितने वर्ष में बराबर, मान लीजिए एन वर्ष में आबादी बराबर हो जाएगा, तो जो है अभी देखिए समीकरण क्या बनेगा इसमें, छियानवे हज़ार अभी वर्तमान है, छियानवे हज़ार फुलेरा शहर का है, छियानवे हज़ार, ये आबादी घट रहा है तो जो ज़्यादा है तो घट रहा है, एक साल में आठ सौ घट रहा है तो एन साल में कितना घटेगा, आठ सौ आदमी, एन गुने आठ सौ is equal to हो जाएगा, क्योंकि दोनों का आबादी बराबर करना है तो बराबर देखिए एन एन वर्ष में बराबर होता है, सांभर शहर की आबादी अड़सठ हज़ार है तो यहाँ हो जाएगा अड़सठ हज़ार और बढ़ रहा है तो बढ़, बढ़ रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा प्लस एन वर्ष में कितना हो जाएगा, बारह सौ पर बढ़ रहा है तो बारह सौ पर बढ़ रहा है। इसको आप हल कीजिए और आपको जो है हल करने के बाद एन का मान जो है चौदह वर्ष निकलेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां, तीन परीक्षा तीन परीक्षा पैड और दो पेंसिल की लागत मूल्य छियानवे रुपये है, चार परीक्षा पैड और तीन पेंसिल का लागत मूल्य एक सौ चौंतीस रुपये है, एक परीक्षा पैड और एक पेंसिल का कुल लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए आप सीधा एक पैड का मूल्य एक्स मानिए और पेंसिल का मूल्य वाई मान लीजिए, तो तीन पैड बोल रहा है तो हो जाएगा थ्री एक्स और plus two y is equal to कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, ये हो जाएगा समीकरण फर्स्ट, और नेक्स्ट समीकरण बन जाएगा ये फोर एक्स, क्योंकि एक परीक्षा पैड का एक्स मान है, plus three y is equal to हो जाएगा एक सौ चौंतीस। इसको आप हल करें, ये हो जाएगा समीकरण सेकेंड, समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकेंड को आप हल करें और हल करने के बाद जो है आपको आंसर निकल जाएगा थर्टी एट। अब बोलिएगा सर इसको हल कैसे करेंगे, हल करना है भाई, इसको समीकरण फर्स्ट में सेकेंड सेकेंड को घटाइए, कुछ गुना भाग कीजिए, दिमाग लगाइए, इतना तो होना चाहिए, आप मिनिस्ट्री के स्टाफ बनने जा रहे हैं। ठीक है, अगर नहीं बनता है तो मेरे को बताइएगा, मैं अगले वीडियो में बना बता दूंगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार इसमें स्टूडेंट फंस जाते हैं। इसमें आपको जो है अलजेब्रा का जितना भी है फार्मूला अगर याद नहीं होगा तो आप इस क्वेश्चन को नहीं बना पाएंगे। X square plus y square का मान निकालिए, जबकि x cube minus y cube बराबर चौवन, एक्स माइनस वाई बराबर अठारह और एक्स वाई बराबर टू है। तो आपको पता होना चाहिए a cube minus b cube बराबर क्या होता है, a cube a cube minus b cube बराबर फार्मूला होता है, क्या होता है, ए माइनस बी का whole cube M या A minus B into A square plus B square plus A B, ये होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब यहाँ ए के बदले एक्स और बी के बदले वाई है, तो आप यहाँ पे मान बैठा दिए, मान बैठाइए वहाँ से। X cube minus Y cube का मान होता है चौवन, क्वेश्चन में लिखा हुआ है। एक्स माइनस वाई का मान दिया हुआ है अठारह, X square plus Y square आपको निकालना है, तो आप X square plus Y square रहने दीजिए, और एक्स वाई का मान दिया हुआ है, एक्स वाई का मान दो दिया हुआ है, दो दीजिए। इसको हल कीजिएगा, अठारह तो या यहाँ पे चौवन आ जाएगा और ये इधर से इधर आ जाएगा, तो X square plus Y square बराबर वन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पी की आय क्यू की आय से पचास परसेंट अधिक है तथा क्यू की आय आर की आय से पचास परसेंट अधिक है। पी की आय आर की आय से कितने प्रतिशत अधिक है? तो इस क्वेश्चन को आपको लास्ट से बना, देखिए क्यू की आय आर की आय से पचास परसेंट अधिक है, तो मान लेते हैं आर की आय जो है, इसका आर की आय एक सौ रुपया है, तब हमको आर से पचास परसेंट अधिक है तो क्यू की आय कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ रुपया। अब पी की आय बोल रहा है, पी की आय बोल रहा है क्यू की आय से पचास परसेंट अधिक है, तो डेढ़ सौ का पचास परसेंट अधिक कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ का पचास परसेंट, डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ का पचास परसेंट अधिक बता रहा है, तो पचास परसेंट अधिक निकालना पड़ेगा तब ना आय उसकी जुट जाएगा उसमें। तो पचास बटे एक सौ, तो आप इसमें हो जाएगा पचास दूनी सौ और दो हो गया पचहत्तर, तो हो जाएगा कितना, ये करिएगा तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस। तो बोल रहा है आप देखिए आंसर सौ रुपये हम निकाले थे तो कोई घट सौ में से एक सौ पच्चीस घटा, दो सौ पच्चीस घटाइए तो एक सौ पच्चीस अंतर आ गया, तो एक सौ पच्चीस परसेंट क्या है, अधिक है इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है दसवां, दसवां है पंद्रह प्रतिशत स्प्रिट मात्रा वाले मिश्रण को पच्चीस परसेंट मात्रा वाले मिश्रण के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए जिससे कि इक्कीस परसेंट स्प्रिट मात्रा वाला नया मिश्रण बन जाए। तो मिश्रण का फॉर्मूला क्या देखिए, ये है पंद्रह प्रतिशत और ये है पच्चीस परसेंट स्प्रिट में मिश्रण कितना बनता है इक्कीस परसेंट वाला में। तो आसान है सबसे, इसे कीजिए अनुपात, पच्चीस में से इक्कीस गया तो ये हो जाएगा चौबीस यहाँ, और यहाँ हो जाएगा ये इक्कीस में से पंद्रह गया तो यहाँ हो जाएगा छः, तो मतलब चार अनुपात छः इसका आंसर आ जाएगा, चार अनुपात पंद्रह छः इक्कीस, ये हो गया इक्कीस और हाँ पंद्रह में से इक्कीस गया तो चार अनुपात छः इसमें आंसर होगा। ऑप्शन इसमें गलत मेरे हिसाब से दिया हुआ है, पंद्रह छः इक्कीस हो जाएगा, ठीक है, और पच्चीस में से इक्कीस गया, इक्कीस में से चार, तो चार अनुपात छः होगा, ठीक है, चार अनुपात छः ही इसका आंसर होगा, ये ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
पंद्रह परसेंट अल्कोहल वाले मिश्रण को दस लीटर में कितने लीटर शुद्ध अल्कोहल को मिलाया जाना चाहिए ताकि मिलने बनने वाले मिश्रण में पच्चीस परसेंट अल्कोहल। देखिए टोटल मिश्रण कितना है, दस लीटर है और दस लीटर में पंद्रह प्रतिशत अल्कोहल है। अब बोल रहा है कि कितना और शुद्ध मिलाएं कि पच्चीस परसेंट अल्कोहल हो जाए। तो मान लीजिए हम अल्कोहल जो है एक्स परसेंट और मिलाते हैं, एक्स लीटर और मिला देते हैं अल्कोहल, तो टोटल मिश्रण कितना हो जाएगा, टोटल मिश्रण हो जाएगा दस प्लस एक्स। अब इस टोटल मिश्रण में पच्चीस परसेंट अल्कोहल है भाई, इसमें कितना है, पच्चीस परसेंट अल्कोहल है, आपको पता होना चाहिए। तो अभी देखते हैं, आ, और इसमें अल्कोहल दस लीटर में कितना है, पंद्रह परसेंट है, तो दस लीटर में अल्कोहल की मात्रा निकाल लेते हैं। तो दस अगुने पंद्रह अबट्टे एक सौ, मतलब हो जाएगा ये दस कट जाएगा, मतलब एक पॉइंट पाँच, मतलब दस लीटर में जो है एक पॉइंट पाँच लीटर अल्कोहल है। तो अभी देखिए, और हमको दस प्लस एक्स में पच्चीस परसेंट अल्कोहल है, तो मतलब क्या हो जाएगा, टोटल अल्कोहल की मात्रा कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा दस प्लस एक्स का इंटू का पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट is equal to हो जाएगा वन पॉइंट फाइव गुने एक्स परसेंट हम मिलाते हैं ना, इसमें मिलाते हैं। अब इसको आप हल कर लीजिए, हल करने के बाद आपको आंसर आ जाएगा फोर बट्टे थ्री, मतलब फोर बट्टे थ्री और अल्कोहल इसमें मिलाया जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पच्चीस सौ रुपये की राशि चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित दर से दो वर्ष में इक्यासी सौ रुपये हो जाती है, चार वर्ष पश्चात राशि कितना रुपये होगी। तो देखिए इसमें बोल रहा है पच्चीस सौ रुपये की राशि चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित दर से दो वर्ष में इक्यासी सौ रुपये हो जाता है। तो यहाँ पे आपको पहले रेट निकालना है। अब रेट कैसे निकलेगा, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है, ए बराबर होता है P into one plus R by hundred पर पावर एन होता है। तो यहाँ से आप जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल लीजिए। सबका मान, ए का मान दिया हुआ है इक्यासी सौ, पी का मान जो है, पी का मान दिया हुआ है पच्चीस सौ, आर का मान नहीं दिया हुआ, एन का मान दो वर्ष दिया हुआ है। तो यहाँ से आर का मान निकालिए, आर का मान जितना भी निकलेगा उसमें चार वर्ष पश्चात वाला निकाल दीजिएगा। फिर दोबारा ए बराबर फॉर्मूला लिखिएगा, P into one plus R by hundred power N, P का मान बिठाइएगा, आर का मान बिठाइएगा, एन का मान बिठाइएगा, ए का मान आंसर आ जाएगा छब्बीस हज़ार दो सौ चौवालीस। मैं आपको बता देता हूँ। तो इस प्रकार से आप सॉल्व कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये राहुल दो हेलमेट बारह सौ बत्तीस रुपये प्रति हेलमेट की दर से बेचता है, मतलब दो हेलमेट बेचता है, हर एक हेलमेट को बारह सौ बत्तीस रुपया में वो हेलमेट बेचता है। उसने एक पर बारह परसेंट लाभ तथा दूसरे पर बारह परसेंट की हानि होती है, तो पूरे सौदे में कुल हानि कितना होगा राहुल को। भाई दो हेलमेट है, दो हेलमेट का जो है विक्रय मूल्य कितना होगा, एक हेलमेट का बारह सौ बत्तीस है तो दो हेलमेट का विक्रय मूल्य हो जाएगा बारह सौ बत्तीस और गुने दो, इक्वल टू कितना होगा, दो दूनी चार, तीन दूनी छः और बारह दूनी चौबीस, चौबीस सौ चौंसठ हो जाएगा, ठीक है। दो हेलमेट का विक्रय मूल्य। अब बोल रहा है बारह परसेंट प्रतिशत लाभ, एक पे बारह प्रतिशत लाभ होता था, दूसरे पर बारह परसेंट हानि। जिस पे बारह प्रतिशत लाभ होता है उसका क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, उसका क्रय मूल्य हो जाएगा कितना हो जाएगा बताइए, उसका हो जाएगा बारह सौ बत्तीस और गुने एक सौ बट्टे एक सौ बारह, ठीक है। और जिसका जिसमें बारह प्रतिशत हानि होता है उसका क्रय मूल्य हो जाएगा बारह सौ बत्तीस गुने एक सौ बट्टे एट्टी एट, कितना हो जाएगा एट्टी एट। अब बोलिएगा सर ये एक सौ बटे एट्टी एट और एक सौ बटे एक सौ बारह कैसे हुआ, तो भाइयों बारह प्रतिशत लाभ हुआ है तो मतलब सौ रुपया विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य एक सौ बारह रुपया हुआ ना, मतलब सौ एक सौ बारह रुपया विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य सौ रुपया हुआ, इसलिए बारह सौ बत्तीस रुपया विक्रय मूल्य का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा एक सौ बट्टे एक सौ बारह गुने बारह सौ बत्तीस। यही तो मैं यहाँ पे लिखा हूँ, सेम उसी प्रकार ये भी है। तो दोनों का क्रय मूल्य यहाँ से निकल जाएगा, क्रय मूल्य निकल जाएगा तो टोटल क्रय मूल्य निकाल लीजिएगा, टोटल क्रय मूल्य में से विक्रय मूल्य घटा दीजिएगा, उतना उसको क्या हो जाएगा, उतना उसको हानि हो जाएगा। मैं आपको आंसर बता देता हूँ, इसका आंसर होगा थर्टी सिक्स, ठीक है। प्रोसीजर भी मैं पूरा बता दिया हूँ, अगर नहीं बनता है कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है चौदह चौदह नंबर क्वेश्चन, एक मेज का अंकित मूल्य उनके क्रय मूल्य से पचास प्रतिशत अधिक है। दुकानदार द्वारा अपनी मेज को न किसी लाभ या न किसी हानि पर बेचने के लिए कितने प्रतिशत छूट दी जानी चाहिए। भाई इसमें बोल रहा है कि जो है दुकान अंकित मूल्य पे उसने एक मेज का अंकित मूल्य उसने दुकानदार जो अंकित मूल्य इतना अंकित करता है क्रय मूल्य से पचास प्रतिशत अधिक अंकित मूल्य अंकित करता है, और बोला उसने ना लाभ लेना है ना हानि लेना है, क्रय मूल्य पे उसने बेचना है। तो भाई जो है कितना परसेंट छूट देगा लेके, तो क्रय मूल्य मान लीजिए एक सौ रुपया है तो अंकित मूल्य कितना हो गया पचास परसेंट अधिक है, तो अंकित मूल्य इसका हो जाएगा डेढ़ सौ रुपया। अब ना वो हानि ले रहा है ना लाभ ले रहा है, तो हमको होना चाहिए एक सौ रुपये में विक्रय मूल्य होना चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, छूट, छूट वाला क्या हो जाएगा, छूट मतलब हो जाएगा छूट हो, छूट मान लीजिए छूट एक्स परसेंट छूट देता है, तो छूट मतलब छूट या अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य हो जाएगा अंकित मूल्य माइनस छूट का प्रतिशत, डेढ़ सौ का एक्स प्रतिशत, एक्स बटे एक सौ is equal to, आपको सौ पहले से मालूम है, इतना मतलब उसका होना चाहिए, क्योंकि न लाभ या न हानि लेता है विक्रय मूल्य इक्कीस सौ रुपया होगा। तो आप इसको हल करें, हल किससे कीजिएगा, आप मान लीजिए इधर आ जाएगा तो हो जाएगा पचास, पचास is equal to हो जाएगा कितना, ये डेढ़ सौ बट्टे एक सौ हो जाएगा, डेढ़ सौ और बट्टे एक सौ। आप इसको हल करें, हल करेंगे तो कैसे हो जाएगा, हल करने के बाद आपको आंसर आ जाएगा तैंतीस बट्टे तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट कर रहा है सेवन एट नाइन टेन के गुणनफल को एक पूर्ण वर्ग बनाने के लिए सबसे छोटी संख्या क्या जोड़नी चाहिए। भाई बोल रहा है कि इतना इन सबों का गुणनफल में का जो है एक वर्ग बनाना है, कितना जोड़ें कि वर्ग वो पूरा पूरा बन जाए। तो आप इसका गुणनफल निकालिए और देखिए कितना कितने के नज़दीक वो स्क्वायर में आता है और कितना जोड़ें उसमें एक सौ चौवालीस जोड़ेंगे तो ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा, ठीक है। आठ सत्ते छप्पन का नौ से गुना कीजिए दस, कितना के बीच में आता है, कितना का स्क्वायर बनेगा देख लीजिए, उसमें एक सौ चौवालीस जोड़ दीजिए, उसमें उसमें से घटा लीजिए स्क्वायर में से जितना अंक होता है उसके नज़दीकी स्क्वायर वाले अंक से घटा लीजिए, एक सौ चौवालीस आएगा, ठीक है। तो ये था आज का टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन। अगर क्वेश्चन में आपको कोई दिक्कत परेशानी समझने में होती है तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन नंबर डाल के आप पूछ सकते हैं, मैं उसके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा ताकि आपकी तैयारी अच्छे तरीके से हो सके। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।